10 प्लस 1 बाइलोजी इसके टोटल पाँच यूनिट्स हैं यूनिट नमबर 5 हूमन फिजियोलोजी इसका चैप्टर नमबर 1 दाइस बुक का चैप्टर नमबर 14 ब्रीधिंग इसमें हम टोटल छे पाट्स पडेंगे नमबर 1 रस्पिरेट्री ओर्गन्स नमबर 2 मेकनिजम अब ब्रीधिंग नमबर 3 एक्सचेंज अफ गैसे नमबर 4 ट्रांसपोर्ट अफ गैसे नमबर 5 रागुलेशन फ्रेस्पिरेशन नमबर 6 दिसॉर्डर्स अफ रस्पिरेट्री सिस्टम ओके तो फर्स्ट जो पार्ट है रस्पिरेट्री ओर्गन्स इसका एक पार्ट है ह्यूमन रस्पिरेट्री सिस्टम नमबर 2 मेकनिजम अब ब्रीधिंग इसके टोटल एक पार्ट है जिसके आगे नाइन पार्ट है रस्पिरेट्री ओल्यूमन एंड केपैसिटीज इसके नाइन पार्ट हैं No.1 is Tidal Volume, No.2 Inspiratory Reserve Volume, No.3 Expiratory Reserve Volume, No.4 Residual Volume, No.5 Inspiratory Capacity, No.6 Expiratory Capacity, No.7 Functional Residual Capacity, No.8 Vital Capacity, No.9 Total Lung Capacity. अब थर्ड पार्ट जो है Exchange of Gases, Then 4th पार्ट है Transport of Gases, इसके दो पार्ट से हैं Transport of Oxygen और Transport of Carbon Dioxide, No.5 पर है Regulation of Respiration, No.6 पर है Disorders of Respiratory System, इसके तीन पार्ट से हैं Asthma, Emphysema, Occupational Respiratory Disorders.